नमस्कार, PP News Line के प्राइम टाइम में आप सबका स्वागत। मैं हूं रजनी अनुभव। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं अब तक की प्रमुख सुर्खियों पर। अनुच्छेद 370 हटने के बाद जम्मू कश्मीर विकास की राह पर अग्रसर, कहा डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने। जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग जगती तक बन रहे रिंग रोड का निर्माण दिसंबर तक पूरे होने के आसार। नगरोटा के सेई खुर्द में जम्मू नगर निगम द्वारा बनाई गौशाला का मेयर चंद्रमोहन गुप्ता ने किया उद्घाटन। और उपराज्यपाल ने हजरत बल दरगाह का दौरा कर ईद उल अजहा की तैयारियों का लिया जायजा। प्रधानमंत्री कार्यालय के राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा कि अनुच्छेद 370 हटने के बाद तेजी से विकास की राह पर अग्रसर जम्मू कश्मीर अगले 25 सालों में देश के आर्थिक विकास में अहम भूमिका निभाएगा। प्रदेश में बड़े पैमाने पर जागरूकता अभियान चला लोगों को बताया जाए कि 370 हटने के बाद किस तरह से बेहतर बदलाव आया है। डॉक्टर जितेंद्र सिंह वीरवार दोपहर को जम्मू संभाग के पत्नीटॉप में भाजपा के अभ्यास वर्ग के दूसरे दिन इसमें हिस्सा ले रहे प्रदेश पदाधिकारियों को संबोधित कर रहे थे। उनके साथ इस मौके पर राष्ट्रीय महासचिव तरुण चुग, प्रदेश अध्यक्ष रविंद्र रैना, सह प्रभारी आशीष सूद, राष्ट्रीय सचिव डॉक्टर नरेंद्र सिंह, सांसद जुगल किशोर शर्मा, संगठन महामंत्री अशोक कौल, पूर्व सांसद शमशेर सिंह आदि गणमान्य लोग मौजूद थे। बम बम भोले के जयघोष के साथ पवित्र गुफा में 13,009 श्रद्धालुओं ने बाबा बर्फानी के दर्शन किए। इस बीच स्किम सोरा और बालटाल में दो श्रद्धालुओं की मौत हो गई। इसके साथ अब तक 10 श्रद्धालुओं की शारीरिक समस्याओं के कारण जान चली गई है। पारंपरिक बालटाल और पहलगाम रूट से यात्रा जारी है। जम्मू से कड़ी सुरक्षा के बीच नौवें जत्थे में 5726 श्रद्धालु कश्मीर के लिए रवाना हुए। श्री अमरनाथ यात्रा को लेकर शिव भक्तों में जबरदस्त उत्साह है। देश भर से हजारों श्रद्धालु प्रतिदिन जम्मू कश्मीर पहुंच रहे हैं। यात्रा को लेकर चारों ओर शिवमय माहौल बना हुआ है। आधार शिविर भगवती नगर जम्मू से तड़के बालटाल रूट के लिए 1573 पुरुष, 460 महिलाएं, 38 बच्चे, 32 साधु, 5 साध्वी और एक किन्नर के साथ 2109 श्रद्धालुओं का जत्था रवाना हुआ। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि जम्मू कश्मीर प्रशासन ने आतंकवाद को निर्णायक रूप से काबू में कर लिया है। उन्होंने कहा कि देश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और प्रदेश में उपराज्यपाल मनोज सिन्हा के नेतृत्व में जम्मू कश्मीर शांति और विकास के पथ पर अग्रसर है। गृह मंत्री अमित शाह वीरवार को श्रीनगर के सोनावर में दार्शनिक एवं समाज सुधारक स्वामी रामानुजाचार्य के स्टैचू ऑफ पीस के अनावरण के अवसर पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से संबोधित कर रहे थे। उपराज्यपाल मनोज सिन्हा, श्री श्री यदुगिरी यथिराज नारायण रामानुजा जीयर स्वामी जी महाराज, कर्नाटक के उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर सी एन अश्वत्थ नारायण, सांसद तेजस्वी सूर्या की मौजूदगी में शाह ने जम्मू कश्मीर प्रशासन के कार्य को सराहा। उन्होंने कहा कि उपराज्यपाल मनोज सिन्हा के नेतृत्व में प्रदेश प्रशासन ने बिना किसी भेदभाव के विकास को रफ्तार दी है।
पुलवामा जिले में आतंकी संगठन अल-बद्र के हाइब्रिड आतंकी को गिरफ्तार कर लिया गया है। उसके पास से हथियार और गोला बारूद बरामद किया गया। स्थानीय पुलिस अधिकारी ने बताया कि बेईगुंड में आतंकी गतिविधियों की सूचना के बाद कार्रवाई की गई। जांच के दौरान अलबद्र के हाइब्रिड आतंकवादी को गिरफ्तार कर लिया गया। उसकी पहचान शोपियां के काशवा चित्र गांव के रहने वाले आमिर अहमद पर्रे के तौर पर हुई है। आतंकी के पास से हथियार और गोला बारूद बरामद किया गया। स्थानीय थाने में केस दर्ज कर लिया गया है। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल हजरतबल दरगाह का दौरा कर ईदगाह अजहा की तैयारियों का उन्होंने जायजा लिया। एलजी के साथ जम्मू कश्मीर के वक्फ बोर्ड के अध्यक्ष दरख्शां अंद्राबी और अन्य वरिष्ठ अधिकारी मौजूद रहे। अधिकारियों ने बताया कि एलजी ने मशहूर डल झील के सामने स्थित मस्जिद में ईद की नमाज अदा करने वाले श्रद्धालुओं के लिए बिजली, साफ सफाई और पानी की व्यवस्था सहित अन्य तैयारियों की समीक्षा की। उन्होंने बारिश के आसार देखते हुए रविवार को प्रशासन से जरूरी इंतजाम करने के लिए कहा था। सिन्हा ने ट्विटर पर कहा कि ये त्यौहार लोगों को दयालु, परोपकारी और मानवता की भलाई के लिए काम करना सिखाता है।
सभी धर्मों के जो प्रमुख त्यौहार हैं, सब लोग मिलजुल करके इसको अच्छे से मनावें, यही यहाँ की परंपरा रही है। 10 को पवित्र ईद है। तैयारियों का जायजा पहले चीफ सेक्रेटरी ने आकर के लिया। आज मैं स्वयं भी हूँ, हमारी वक्फ बोर्ड की चेयरमैन डॉक्टर साहब भी हैं, डिविजनल कमिश्नर, हमारे सारे आला अफसरान भी हैं। तो यहाँ सफाई, बिजली, पानी की उपलब्धता, बारिश हो जाए तो क्या प्रशासन कर सकता है, इन सारी चीज़ों पर डिटेल योजना प्रशासन ने बनाई है और मैं उम्मीद करता हूँ कि 10 को अच्छे से
शहर के बाहरी क्षेत्र नगरोटा के सेई खुर्द में जम्मू नगर निगम द्वारा बनाई गई गौशाला का मेयर चंद्रमोहन गुप्ता ने गणमान्य लोगों के साथ उद्घाटन किया। हालांकि अभी गौशाला के निर्माण के पहले चरण का काम ही पूरा हुआ है। इस गौशाला कैटल पॉन्ड के बनने से शहर में आवारा मवेशियों के कारण होने वाले हादसों और बढ़ते प्रदूषण से निजात से राहत तो मिलेगी, साथ ही रोजगार भी बढ़ेगा। इस गौशाला में 300 मवेशियों को रखने की व्यवस्था है। इसके अलावा यहाँ हर प्रकार की आधुनिक सुविधाओं को उपलब्ध करवाया जाएगा, जिससे पशुओं को अलग-अलग रखने की व्यवस्था, पशुओं की जांच के लिए ओपीडी, उन्हें नहलाने धोने के लिए जगह भी रहेगी। सांबा जिले के राया मोड़ से जम्मू पठानकोट राष्ट्रीय राजमार्ग से शुरू होकर जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग जगटी तक बन रहे रिंग रोड का निर्माण दिसंबर में पूरा होने के आसार हैं। इस समय रिंग रोड के निर्माण का कार्य तेज गति से चल रहा है। करीब 74% कार्य पूरा हो चुका है। 58 किलोमीटर मार्ग के निर्माण कार्य का डिविजनल कमिश्नर जम्मू रमेश कुमार ने जायजा लिया। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर जम्मू अवनी लवासा व डिप्टी कमिश्नर सांबा अनुराधा गुप्ता मौजूद रहीं। डिवकॉम ने रिंग रोड का राया मोड़, सरोर, बिश्नाह, कोटली, मीरा साहब, ललियान, तवी पुल तक पहुंचकर कार्य का जायजा लिया।
उन्होंने राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अधिकारियों ने भी कार्य की जानकारी दी। अधिकारियों ने बताया कि अखनूर रोड से कोट बलवाल तक रिंग रोड पर वाहनों की आवाजाही शुरू हो चुकी है। जम्मू संभाग के उधमपुर जिला के मजोड़ी इलाके में की बृहस्पतिवार शाम को एक दर्दनाक सड़क हादसा पेश आने से तीन यात्रियों की मौत हो गई, जबकि सात यात्री गंभीर रूप से घायल हो गए। फिलहाल घटनास्थल पर स्थानीय लोग और पुलिस के जवान घायलों की मदद के लिए पहुंच चुके हैं। इस हादसे के घायलों की संख्या 26 के करीब बताई जा रही है। जानकारी के मुताबिक जम्मू प्रांत के जिला उधमपुर के मजोड़ी रामनगर इलाके में एक बस हादसे में तीन यात्रियों की मौत हो गई थी। फिलहाल अभी तक इस हादसे में कितने यात्री घायल हुए हैं, इसके बारे में अभी स्पष्ट स्थिति नहीं सामने आ पाई है। आधिकारिक रूप से बस हादसे में मारे गए यात्रियों की संख्या की पुष्टि अभी नहीं हुई है। ये बताया जा रहा है कि उधमपुर जिले के रामनगर तहसील के मजोड़ी इलाके में दुर्घटनाग्रस्त हुई बस बारातियों को लेकर जा रही थी। बस तकरीबन 100 फीट नीचे खाई में जा गिरी। जेके 14 F 5050 number की बस गुंदिया से मजोड़ी की तरफ जा रही थी। रास्ते में किया इलाके में बस चालक के नियंत्रण से बाहर होकर बस खाई में जा गिरी। स्थानीय लोग और किया आउटपोस्ट पर तैनात पुलिसकर्मी मौके पर पहुंचकर राहत व बचाव कार्य कर रहे हैं। हादसे में बस में सवार 30 के करीब लोग घायल होने की जानकारी मिली। मृतकों की संख्या तीन के करीब बताई जा रही है, मगर अभी तक आधिकारिक रूप पर इसकी कोई पुष्टि नहीं हुई है। इस हादसे में सात यात्री गंभीर रूप से घायल हो गए। इस बीच रामनगर के एसडीपीओ भीष्म दुबे भी घटनास्थल के लिए रवाना हुए। कश्मीर के बदलते हालात पाकिस्तान को रास नहीं आ रहे। घाटी में सुरक्षा बलों का आतंकियों पर कसता शिकंजा, कम होती आतंकियों की संख्या से पाकिस्तान में बैठे आतंकी संगठनों के सरगनों के लिए चिंता का कारण बन गए हैं। कश्मीर में आतंकी हमले बढ़ाने के लिए आतंकवादियों ने सीमा पार घुसपैठ के प्रयास बढ़ाना शुरू कर दिए हैं। इसी योजना के तहत उत्तरी कश्मीर के जिला कुपवाड़ा के तंगदार सेक्टर में आज यानी शुक्रवार को घुसपैठ करने का प्रयास कर रहे आतंकियों को सेना ने वापस खदेड़ दिया। हालांकि दोनों ओर से हुई गोलीबारी में एक आतंकी मारा गया, जबकि सेना का एक जवान शहीद हो गया। पुलिस सूत्रों ने बताया कि सीमा पार घुसपैठ का प्रयास शुक्रवार रात को किया गया। तंगदार सेक्टर में जब पाकिस्तान की ओर से आतंकवादी, जिनकी संख्या तीन से चार होने की आशंका जताई जा रही है, जैसे ही भारतीय सीमा के नजदीक पहुंचे, जवान संदिग्ध हलचल देख सतर्क हो गए। चौकी पर तैनात जवानों ने नाइट विजन डिवाइस की मदद से सीमा पार हलचल के कारणों का पता लगाने का प्रयास किया। उन्हें लगा कि कुछ लोग जिनके हाथों में हथियार हैं, लगातार भारतीय सीमा की ओर बढ़ने का प्रयास कर रहे हैं। अब वक्त हो चला एक ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद। मजबूती की पहचान ACC cement, Messrs Bishandas Jaswal and Sons, authorised stockist, ACC Cement, 45 Transport Nagar, Jammu.
रंगीन खबरों की परत दर परत खोलता है तबसरा।
तबसरा बयां करता है खबर के पीछे की कहानी।
पीर पंचाल से सब कुछ दिखता है।
ब्रेक के बाद बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। शहर के जानीपुर इलाके में जोरदार धमाके के बाद एक निजी बैंक की शाखा में आग लग गई। तेजी से फैली आग की लपटों ने बैंक परिसर को चपेट में ले लिया। आनन फानन में तीन दमकल वाहनों ने पहुंचकर 2 घंटे की मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया। बैंक को भारी नुकसान की आशंका है, जिसका आकलन आज किया जाएगा। घटना से इलाके में अफरा तफरी का माहौल रहा। मौके पर मौजूद लोगों के अनुसार जानीपुर इलाके में बिजली गुल हो गई थी। करीब 10:30 बजे बिजली बहाल होने के साथ ही बैंक परिसर में एक जोरदार धमाका हुआ। माना जा रहा है कि शॉर्ट सर्किट से धमाका हुआ और आग लग गई। उस समय एटीएम का गार्ड वहां मौजूद था, जो बाहर निकलकर जिसने अपनी जान बचाई। आग की लपटें देखते ही देखते पूरी तरह से फैल गई। फायर एंड इमरजेंसी विभाग के अनुसार उन्हें 11 बजकर 20 मिनट पर सूचना मिली, जिसे देखते हुए दो दमकल वाहन रूपनगर और एक वाहन शहर से भेजा गया। राजौरी के दरहाली नाले में तेज बहाव से जेसीबी मशीन एक टिप्पर पानी में बह गया, जिसमें कोटरंका के रहने वाले ड्राइवर सज्जाद पुत्र मोहम्मद असलम व सहायक इबरार अहमद पुत्र जमालदीन लापता हैं। अभी तक उनके बारे में कोई जानकारी हासिल नहीं हो पाई है। बचाव कार्य जारी है।
हाँ, हमारा मैसेज रहेगा कि दरिया का जो है ये प्रिकॉशन लेना चाहिए, क्योंकि सडनली किसी इलाके में तो कैचमेंट एरिया बहुत लंबा होता है, तो कहीं पे भी जैसे पीछे अगर बारिश हो जाएगी, क्लाउड बर्स्ट जो है ये पिछले चंद सालों से बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, तो जो दरिया के किनारे रहने वाले लोग या दरिया में काम करने वाले लोग, उनको हमारी गुजारिश रहेगी कि इसका जो ध्यान रखें। और हमने एक एडवाइजरी भी जो है वो जारी ऑलरेडी की हुई है, दोबारा लोगों को जो है हम रीइटरेट करेंगे और दोबारा उनको गुजारिश करेंगे कि आपने जो है जान और माल का जो है वो नुकसान से बचने की।
एनजीओ एंटी क्राइम इंडिया द्वारा आज प्लांटेशन ड्राइव का काम शुरू किया गया, जिसके अंतर्गत वार्ड नंबर 5 की पार्क से ये अभियान की शुरुआत की गई, जिसका शीर्षक था पेड़ लगाओ पर्यावरण बचाओ।
एंटी क्राइम टीम जो उसके प्रधान जो श्याम जी हैं, उन्होंने ये प्लांटेशन ड्राइव का काम शुरू किया है। आज ये वार्ड नंबर 5 के अंदर जो पार्क है वहाँ से इन्होंने शुरुआत की है। ये एक बहुत ही अच्छा काम है, नेक कार्य है, क्योंकि इस वक्त हमें पौधों की बहुत ज़रूरत है। जिस तरह से आपने देखा कोरोना हुआ है, हमारा जो देश है इसी तरह बच सका कि यहाँ पे हमारे ग्रीनरी अच्छी थी, हमारे पेड़ पौधे लगाए हुए थे, तो इसलिए जो मोदी जी ने ड्राइव शुरू की थी प्लांटेशन ड्राइव की, उसी का नतीजा है कि आज हमारा जो कम से कम नुकसान जो है।
All Jammu based reserved category employees association Kashmir द्वारा आज भी अपना प्रोटेस्ट जारी रखा गया। उन्होंने कहा कि कश्मीर में निर्मम हत्याओं को लेकर उन्होंने सरकार से गुहार लगाई थी कि उनकी ट्रांसफ़र पॉलिसी बनाई जाए, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। इसी को लेकर उन्होंने मीडिया के माध्यम से अपनी बात रखी।
तो वो करके दिखाते हैं। मैं ये चाहता हूँ कि एलजी साहब ने जो हमसे वादा किया है, जो गवर्नर साहब ने हमसे वादा किया है, वो उस वादे को पूरा करे। हम उनकी तरफ निगाहें करके बैठे हैं। उनका वादा जो है वो पूरी जम्मू कश्मीर के कर्मचारियों में एक विश्वास जगाएगा कि जो ये लोग कहते हैं वो करके दिखाते हैं। जब तक एलजी साहब अपने आश्वासन को पूरा नहीं करेंगे, तब तक ये प्रदर्शन जारी रहेगा।
साईं जी स्वीट शॉप पक्काडंगा में शॉर्ट सर्किट होने से अचानक वहां पर आग लगी। आग लगने के कारणों का अभी तक पता नहीं चल पाया है, लेकिन दमकल विभाग मौके पर पहुंचा और उनका कहना यह है कि जान माल का कोई खास नुकसान नहीं हुआ है।
क्या कितना नुकसान हुआ अंदर? मतलब समय रहते काबू कर लिया।
इसकी वजह से कोई नुकसान नहीं हो, कोई जानी नुकसान नहीं, कोई माली नुकसान नहीं।
पीएचई डेली वेजेस द्वारा आज एक बार फिर से अपनी मांगों को लेकर जोरदार प्रदर्शन किया गया। उन्होंने कहा कि बार बार वे सरकार से गुहार लगाते हैं, लेकिन सरकार है कि उनकी तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रही और उनके साथ ये सरासर नाइंसाफ़ी है। अपनी मांगों को उजागर करते हुए उन्होंने पुराना वेतन का भुगतान करने की मांग की, एसआरओ 64 को लागू करने की मांग की और साथ ही साथ उन्हें नियमित करने के लिए भी कहा।
वरना ये लड़ाई तब तक जारी रहेगी जब तक हमारी रेगुलाइजेशन साम, का प्रपोजल सामने नहीं आता और इस लड़ाई को आने वाले दिनों में और तेज किया जाएगा। जैसे पिछले दिनों उनतीस तारीख को पुल बंद हुआ था, वैसे ही तमाम डिस्ट्रिक्टों से 10 के 10 डिस्ट्रिक्ट जम्मू बुलाए जाएंगे और उसके बाद चाहे वो हमें किसान आंदोलन की तरह कोई आंदोलन करना पड़े या ट्रेन की पटरियों के ऊपर बैठना पड़े, ट्रेन रोकनी पड़े या पुल ब्लॉक करना पड़े, कुछ भी करेंगे, लेकिन रेगुलाइजेशन के बिना बिना पीछे वापस जाने वाले हम लोग नहीं हैं।
अमरनाथ वेलफेयर सोसाइटी द्वारा रेलवे में लंगर का आयोजन किया जा रहा है। इसी के बारे में अधिक जानकारी साझा करते हुए जानकारी दी गई कि यहाँ पर आने वाले यात्रियों की देखते हुए सुविधा को मद्देनज़र रखते हुए उनके खाने पीने की बहुत अच्छी व्यवस्था है, ताकि इन्हें किसी प्रकार की दिक्कत का कोई सामना ना करना पड़े।
कंट्रीब्यूट कर सकता है in the form of kind rice और सब्ज़ी वगैरह दे के, और ख़ुद भी काम करके यहाँ पे बना के अपने घर से ला सकते हैं खाना और यहाँ पे हेल्प कर सकते हैं इनकी इस काम को आगे बढ़ाने में। ये मेरे को ये इनिशिएटिव बहुत ही अच्छा लगा और I wish सभी लोगों की सोच ऐसे हो और ये यात्रा सबके लिए कंफर्टेबल करने के लिए सब लोग जगह जगह ये कार्य करें।
PP News Line के प्राइम टाइम के आज के इस अंक में बस इतना ही। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए PP News Line. नमस्कार।
जम्मू में आई टेस्टिंग की साइंटिफिक और मॉडर्न टेक्नोलॉजी के लिए हमेशा याद रखें जहां पर रखा जाता है आपकी हर जरूरत का ख्याल।
जेम ऑप्टिशियंस, Gem Opticians with the facility of eye exercise, A scan biometry, pachymetry और ऑटोमेटेड फील्ड एनालाइजर।
और हां, हमारे यहां बढ़िया क्वालिटी के ब्रांडेड स्पेक्टिकल्स, सनग्लासेस और कॉन्टैक्ट लेंसेज मिलते हैं।
आपका भरोसेमंद एक ही नाम,
जेम ऑप्टिशियंस, गांधीनगर।
जेम ऑप्टिशियंस, नई बस्ती।
जेम ऑप्टिशियंस, अम्फल्ला।
जेम ऑप्टिशियंस, त्रिकुटा नगर।